हेलो एवरीवन, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं धर्म दुबे, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khas Khabren। टीवी के सबसे पॉपुलर सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता में एक और ट्विस्ट आने वाला है। इस बार आप देखेंगे कि वेदिका की दोस्त उन्हें समझाती है कि उन्हें खुद के लिए आवाज उठानी होगी। वहां कार्तिक और नायरा के बीच इंडिया खेलते हुए थोड़ा रोमांस हो रहा है, जिसे वेदिका देख लेती है और उदास हो जाती है। बता दें कि इस समय कार्तिक और नायरा में कायरव की कस्टडी को लेकर लड़ाई चल रही है। देखते हैं ये ट्विस्ट कहां तक जाता है। kbc 11 में आई दौलतगंज झारखंड की रहने वाली दीप ज्योति की कहानी दिल छू लेने वाली है। कौन बनेगा करोड़पति 11 में अमिताभ बच्चन के साथ बैठी दीप ज्योति ने घर घर में शो देख रहे लोगों के दिल में अपनी जगह बना ली है। फास्टेस्ट फिंगर फर्स्ट की रेस में अव्वल आकर दीप ज्योति हॉट सीट तक पहुंच गई हैं। इस पर बैठकर उन्होंने अपने जीवन में देखे संघर्षों के बारे में भी अमिताभ बच्चन को बताया। टीवी अभिनेत्री हिना खान जितनी मॉडर्न और ग्लैमरस अपने शो में दिखती हैं, उससे भी कई ज्यादा हॉट रियल लाइफ में भी हैं। सोशल मीडिया पर हिना खूब सक्रिय हैं। अभिनेत्री की फैन फॉलोइंग भी काफी अच्छी है। यही वजह है कि वे अपने फैंस को खुश करना भी बेहतर तरीके से जानती है। सोशल मीडिया पर वे अपनी हॉट तस्वीरें, वीडियो शेयर करना कभी नहीं भूलती। हाल ही में हिना ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक तस्वीर शेयर की है। उन तस्वीरों में हिना बला की खूबसूरत लग रही हैं। मरून रंग की बॉडीकॉन ड्रेस में उन्हें देखा जा सकता है। इस ड्रेस में हिना के शरीर के सारे कर्व उभर कर सामने आ रहे हैं। आप भी देखें हिना की ताजी तस्वीरें। हरियाणवी गाना रामसू का वीडियो यूट्यूब पर दर्शकों के बीच काफी पसंद किया जा रहा है। गाने को सपना चौधरी, सोमवीर काठुरवाल और कपिल काठुरवाल पर फिल्माया गया है। यूट्यूब पर इस गाने को दर्शकों के बीच काफी देखा जा रहा है। बता दें कि सपना का ये गाना लगभग एक साल पुराना है। इसके बावजूद भी सपना के इस गाने को दर्शक बहुत ज्यादा पसंद कर रहे हैं और यूट्यूब पर व्यूज के आंकड़े लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। बॉलीवुड और टीवी की दुनिया के जाने माने अभिनेता ronit roy ने टीवी से दूरियां बना ली है। रोनित टीवी से दूर क्यों है, इस सवाल के जवाब में एक्टर ने कहा, मैंने इससे दूर रहने का फैसला किया है, लेकिन मैंने इसे छोड़ा नहीं है। मैंने टीवी की शुरुआत को देखा है। जब आप एक लहर पर सवार होकर आगे बढ़ते हैं तो वे लहर टकराव कहीं ना कहीं खत्म होगी ही। ये बात आपको चोट पहुंचा सकती है। मैं उस समय टीवी की उस लहर पर था जब उसमें अचानक गिरावट आने लगी और मैं इसे समझ गया और इसके साथ ही मुझे भी कुछ चीजों का सामना करना पड़ा। तब मैं अदालत सीरियल कर रहा था जो बेहद लोकप्रिय था और पांच साल तक चला भी, लेकिन मुझे चीजें समझ में आ गई थी। जब बदलाव की गुंजाइश खत्म होती है तब काम में ठहराव आने लगता है। ऐसा ही कुछ मेरे साथ भी हुआ, इसे लेकर मैं सहज नहीं था। तो दोस्तों, ये थी टीवी जगत से आज की टॉप फाइव न्यूज। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। देखते रहें Hindi Rush.